कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आपकी पढ़ाई भी worksheet के माध्यम से अच्छी चल रही होगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की worksheet. और आज की worksheet है कक्षा आठ के सामाजिक विज्ञान की worksheet नंबर थ्री। आज की worksheet में हम लोग उप विषय यूरोपीय व्यापारियों का भारत आगमन पढ़ने जा रहे हैं। बच्चों, ये जो टॉपिक है भारतीय इतिहास में बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, क्योंकि यहीं से भारतीय इतिहास का परिवर्तन होता है और भारत का जो अवसान है भारतीय व्यापार का और उसकी जो दुर्गति है यहीं से शुरू होती है। इसलिए हम लोग इसको बहुत ही सावधानीपूर्वक पढ़ेंगे और इसके एक एक फैक्ट पर ध्यान देंगे। करा 1680 के दशक तक इंग्लैंड और यूरोप में छापेदार भारतीय सूती कपड़े की जबरदस्त मांग पैदा हो चुकी थी। मतलब 1680, सत्रहवीं शताब्दी के आखिरी सालों में भारतीय कपड़े जो थे पश्चिमी देशों में बहुत डिमांड में थे, बहुत मांग में थे और <clears throat> इनका व्यापार करने वाला बहुत मुनाफे में होता था। आकर्षक फूल पत्ती, मतलब इस पर जो फूल पत्तियों का डिजाइन होता था काफ़ी अच्छा लगता था। बारीक रेशे, सस्ती कीमत की वजह से भारतीय कपड़े का एक अलग ही रुतबा था। एक तो भारतीय कपड़े देखने में अच्छे लग रहे थे, पहनने में हल्के थे और कीमत भी उनकी सस्ती थी, जिसकी वजह से भारतीय कपड़े का एक अलग ही ब्रांड बना हुआ था कि इंडियन कपड़ा है, इंडियन कपड़ा है। और इंग्लैंड के रईस ही नहीं बल्कि खुद महारानी भी भारतीय कपड़े से बने परिधान पहनती थी। मतलब कि इंग्लैंड में छोटे से लेकर बड़े, छोटे क्या बड़े को कहिए, क्योंकि उस समय भारतीय कपड़ा एक बहुत अच्छा ब्रांड माना जाता था और उसको यहाँ तक कि इंग्लैंड की महारानी भी भारतीय कपड़ा पहनती थी। दुनिया के बाजार पर भारतीय कपड़े का दबदबा 18वीं शताब्दी के आखिर तक बना रहा। मतलब कि सत्रह सौ कुछ ईस्वी तक, सत्रह सौ सत्रह सत्तर अस्सी तक मानिए, नब्बे तक मानिए, उस समय तक दुनिया के कपड़े कपड़ा बाजार में भारतीय कपड़े का दबदबा बना रहा। उसके बाद डच मतलब डेनमार्क के, फ्रेंच फ्रांस के और अन्य यूरोपीय व्यापारिक कंपनियां पुर्तगाल की, ब्रिटेन की आईं और इन कंपनियों ने इस व्यापार से बेहिसाब मुनाफा कमाया। आप लोग जानते हैं कि पहले ये कंपनियां भारत आती थीं और भारत से कपड़े और मसालों का व्यापार करती थीं और इसमें ये लोग काफ़ी मुनाफा कमाए। क्या आप बता सकते हैं कि ये मुनाफा उन्हें किस तरह से हुआ? मतलब कि इतना मुनाफा कैसे हुआ? तो स्वाभाविक बात है कि यहाँ से सस्ता में खरीद कर ले जाते थे और वहाँ ले जाकर इसी कपड़े को महंगे दामों में बेचते थे, जिससे कि उनको भारी मुनाफा होता था।
यहाँ कहा जा रहा है कि पिछली कक्षा में सामाजिक और राजनैतिक जीवन पुस्तक के अध्याय आठ, बाजार में एक कमीज की कहानी आपने पढ़ी। मतलब कि पिछली कक्षा में आपने समाज और राजनीतिक जीवन की पुस्तक के अध्याय आठ में बाजार में एक कमीज, इसकी कहानी आपने पढ़ी। इसमें आपने जाना था कि कमीज बेचने वाले निर्यातक और व्यापारी किस तरह लाभ कमाते हैं। आइए इसे समझने के लिए हम एक गतिविधि दोहराते हैं। यहाँ एक शर्ट का चित्र दिया गया है। शर्ट का क्रय मूल्य दो सौ रुपया, मतलब कि इसको दो सौ रुपये में खरीदा गया। भंडारण पर खर्च, इसको रखने पर खर्च आया लगभग सौ रुपया, और विज्ञापन इसको बेचने के लिए खर्च आया तीन सौ रुपया, और लाभ कमाया गया छः सौ रुपये का। तो ये सारी जो चीज़ें हैं, एक दो सौ रुपये के कपड़े को कितना ज़्यादा महंगा बनाया गया, इसको देखिए। संयुक्त राज्य अमेरिका के कपड़ों की एक दुकान पर बहुत सी कमीजें प्रदर्शित की गई। इन कमीजों की कीमत छब्बीस डॉलर या बारह सौ रुपया रखी गई। दिए गए चित्र के अनुसार रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। यहाँ जो चित्र है उसको आप देखिए और रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। कह रहा है कि संयुक्त राज्य अमेरिका के कमीजों के एक व्यवसायी ने दिल्ली के वस्त्र निर्यातक से, मतलब दिल्ली से वस्त्र खरीदा कितने में? दो सौ रुपये में। मात्र दो सौ रुपये में उसने दिल्ली से शर्ट खरीदा और प्रति कमीज के हिसाब से, मतलब दो सौ रुपये में एक कमीज खरीदा। फिर उसने डैश रुपए संचार साधनों द्वारा विज्ञापन के लिए खर्च किए। विज्ञापन के लिए उसने प्रति कमीज तीन सौ रुपया खर्च किया। बताइए, जितने का कमीज नहीं उससे ज़्यादा विज्ञापन पर खर्च खर्च किए। इसके बाद लगभग प्रति कमीज स्टोर करने में सौ रुपये का खर्च आया, सौ रुपये का, तो दो सौ, तीन सौ, पाँच सौ, एक सौ, छः सौ रुपये हो गए। अब प्रदर्शन एवं अन्य मद में खर्च किए गए तो इसमें पूरे कमीज पर खर्च हो गया छः सौ रुपया। इस तरह इस व्यक्ति को कमीज की लागत छः सौ रुपया पड़ी, जबकि वह उसे बारह सौ रुपये में बेचता है, सीधे दोगुने दाम पर बेचता है। और इस तरह से एक कमीज पर उसे छः सौ रुपये का मुनाफा हुआ। टोटल खर्च छः सौ रुपया हुआ, बारह सौ रुपये में बेचा तो उसे मुनाफा छः सौ रुपये का हुआ। वह जितना अधिक जितनी अधिक संख्या में कमीजें बेचेगा उसे उतना ही अधिक लाभ होगा। अब है इधर कि दिल्ली के वस्त्र निर्यातक ने दो सौ रुपये प्रति कमीज के हिसाब से जो कमीजें बेची उसमें कपड़ा और कमीज लगने वाले कच्चे माल का मूल्य सत्तर रुपया प्रति कमीज, सत्तर रुपया प्लस मजदूरी में पंद्रह रुपया प्रति कमीज और कार्यालय चलाने में पंद्रह रुपया प्रति कमीज, मतलब कि सौ रुपया उसका खर्च आया और उसने दो सौ रुपये में बेचा। तो दिल्ली वाला व्यापारी इस पर मात्र सौ रुपया कमा पाया, सौ रुपया, जबकि अमेरिका वाला व्यापारी इस पर कितना कमाया, छः सौ रुपया। अब कह रहा है वस्त्र निर्यातक को प्रति कमीज मिलने वाले लाभ की गणना कीजिए। तो आपने देखा है कि प्रति कमीज खर्च कितना था उसका, छः सौ रुपया, बेचा कितने में, बारह सौ रुपया में, उसको बेचता है बारह सौ रुपये में। तो बारह सौ में से छः सौ आप घटा दीजिए तो कितना हुआ, छः सौ रुपया। तो प्रति कमीज उसकी लागत कितनी हो गई, छः सौ रुपये। अब है यहाँ कि निर्यातक किसे कहते हैं और आयातक किसे कहते हैं। देखिए, वह व्यापारी जो दूसरे देशों को सामान बेचता है वह क्या कहलाता है, निर्यातक कहलाता है। और आयातक वह व्यापारी जो दूसरे देशों से सामान खरीदते हैं तो इनको आयातक कहते हैं। तो निर्यातक मतलब जो सामान एक्सपोर्ट करता है और आयातक वह व्यापारी जो दूसरे देशों से सामान खरीदते हैं। अब यहाँ कुछ प्रश्न है, दो प्रश्न दिए गए हैं कि अठारहवीं सदी के आखिर तक सूती कपड़ों के व्यापार में भारत तथा इंग्लैंड में से आयातक और निर्यातक देश को पहचानिए। और प्रश्न दो है कि अठारहवीं सदी के आखिर तक इंग्लैंड और यूरोप में भारतीय सूती कपड़े की जबरदस्त मांग के क्या कारण थे। तो चलिए अब इन प्रश्नों के उत्तर लिखते हैं। यहाँ पहला प्रश्न है कि वस्त्र निर्यातक को प्रति कमीज पर मिलने वाले लाभ की गणना कीजिए। तो हमने लाभ किया है कि वस्त्र निर्यातक को प्रति कमीज पर मिलने वाला लाभ छः सौ रुपया है। और उसके बाद है प्रश्न एक कि अठारहवीं सदी के आखिर तक सूती कपड़ों के व्यापार में भारत तथा इंग्लैंड में से आयातक और निर्यातक देश को पहचानिए। तो अठारहवीं सदी के आखिर तक सूती कपड़ों के व्यापार में भारत निर्यातक देश था और इंग्लैंड आयातक देश था। उसके बाद प्रश्न दो है कि अठारहवीं सदी के आखिर तक इंग्लैंड और यूरोप में भारतीय सूती कपड़े की जबरदस्त मांग के क्या कारण थे। तो इसका उत्तर है कि अठारहवीं सदी के आखिर तक इंग्लैंड और यूरोप में भारतीय सूती कपड़े की जबरदस्त मांग होने के कारण थे आकर्षक फूल पत्ती वाली डिजाइन, बारीक रेशे और सस्ती कीमत। तो बच्चों ये थी हमारी आज की worksheet और आज की worksheet में हम लोगों ने बहुत कुछ जाना और इसी के साथ ये वीडियो कंप्लीट होती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.